नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes YouTube channel. दोस्तों, आज मैं आप सभी लोगों को एनसीईआरटी बुक क्लास इलेवेंथ राजनीतिक विज्ञान चैप्टर चार सामाजिक न्याय पर प्रश्न उत्तर मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। मुख्य बिंदु, प्राचीन भारतीय समाज में न्याय धर्म के साथ जुड़ा था और धर्म का न्यायोचित सामाजिक व्यवस्था कायम रखना राजा का प्राथमिक कर्तव्य माना जाता था। समाज में सामाजिक न्याय पाने के लिए सरकारों को यह सुनिश्चित करना होता है कि कानून और नीतियाँ सभी व्यक्तियों पर निष्पक्ष रूप से लागू हों। हमारे देश में सामाजिक समानता को बढ़ावा देने के लिए संविधान ने छुआछूत की प्रथा का उन्मूलन किया और यह सुनिश्चित किया कि निचली कही जाने वाली जातियों के लोगों को मंदिरों में प्रवेश, नौकरी और पानी जैसी बुनियादी ज़रूरतों से न रोका जा सके। रॉल्स के अनुसार नैतिकता नहीं बल्कि विवेकशील चिंतन हमें समाज में लाभ और भार के वितरण के मामले में निष्पक्ष होकर विचार करने की ओर प्रेरित करता है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के अनुसार न्यायपूर्ण न्यायपूर्ण समाज वह है जिसमें परस्पर सम्मान की बढ़ती हुई भावना और अपमान की बढ़ती हुई भावना मिलकर एक करुणा से भरी समाज का निर्माण करे। जे एस मिल के अनुसार न्याय में ऐसा कुछ अंतर्निहित है जिसे करना न तो सिर्फ न सिर्फ सही है और न करना सिर्फ गलत, बल्कि जिस पर बतौर अपने नैतिक अधिकार कोई व्यक्ति विशेष हमसे दावा जता सकता है। अज्ञानता के आवरण वाली स्थिति की विशेषता यह है कि उसमें लोगों से सामान्य रूप से विवेकशील मनुष्य बने रहने की उम्मीद बंधती है। रॉल्स ने इसे अज्ञानता के आवरण में सोचना कहा है। यह आशा करते हैं कि समाज में अपने स्वाभाविक स्थान और हैसियत के बारे में पूर्ण अज्ञानता की हालत में हर आदमी आमतौर पर जैसे सब करते हैं वैसे अपने खुद के हितों को ध्यान में रखकर फैसला करेगा करेगा। पारिश्रमिक या कर्तव्यों का वितरण करते समय लोगों की विशेष ज़रूरतों का ध्यान, ज़रूरतों का ख्याल रखने का सिद्धांत है। इसे सामाजिक न्याय को बढ़ावा देने का तरीका माना जा सकता है। समय, समान अधिकारों के अलावा समकक्षों के साथ समान बर्ताव के सिद्धांत के लिए ज़रूरी है कि लोगों के साथ वर्ग, जाति, नस्ल या लिंग के आधार पर भेदभाव न किया जाए। उन्हें उनके काम और क्रम कार्यकलापों के आधार पर जांचा जा जांचा जाना चाहिए, इस आधार पर नहीं कि वे कुछ की अनु की समुदाय के सदस्य हैं। अभ्यास प्रश्न उत्तर, प्रश्न नंबर एक, हर व्यक्ति को उसका प्राप्त देने का क्या मतलब है? हर किसी को उसका प्राप्त देने का मतलब समय के साथ साथ कैसे बदला? उत्तर, न्याय शब्द की उत्पत्ति जस से हुई है, जिसका अर्थ है किसी को देना, परंतु किसी को देने की अवधारणा समाज में विभिन्न होती है। उदाहरण के लिए समय के एक बिंदु पर महिलाओं को समाज में महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त था, परंतु कालांतर में इसकी अपेक्षा की गई और उनकी स्थिति खराब हो गई तथा विभिन्न प्रकार की यातनाएँ दी जाने लगी। जब न्याय के विचार के लिए सत्या, सत्यता, ईमानदारी, निष्पक्षता, समान अवसर, समान व्यवहार और आवश्यकताओं की पूर्ति आदि आवश्यक माने गए हैं। प्लेटो के अनुसार न्याय के अंतर्गत प्रत्येक वर्ग को अपने क्षेत्र के कार्य की उपलब्धि और दूसरी के कार्यों में हस्तक्षेप न करना ही न्याय है। मार्क्सवादी के अनुसार न्याय की अवधारणा की दृष्टि को दृष्टि से अलग है, अवधारणा की दृष्टि से अलग है और किसी भी उचित स्थान का विचार भी अलग है। वह पूंजीवादी व्यवस्था से अच्छी तरह से परिचित था जो अन्याय पर आधारित था, इसलिए उसने न्याय की अलग आवश्यकताएँ बताई। उसने अपने न्याय की योजना में सुझाव दिया कि उत्पादन के साधनों और वितरण का सामूहिक स्वामित्व होना चाहिए। इसी के साथ प्रत्येक व्यक्ति की मूल आवश्यकताओं को पूर्ति होनी चाहिए। वर्तमान में न्याय की अवधारणा में कुछ तथ्यों का समावेश होता गया है। आज न्याय न केवल सामाजिक आर्थिक पक्ष की व्याख्या करता है, बल्कि नैतिक, मनोवैज्ञानिक, आत्मिक और मानव मानववादी पक्ष की व्याख्या करता है। प्रश्न नंबर दो, अध्याय में दिए गए न्याय के तीन सिद्धांतों की संक्षेप में चर्चा करो, प्रत्येक को उदाहरण के साथ समझाइए। उत्तर, विभिन्न प्रकार के न्याय अनेक सिद्धांत उसके अनुसार बनाए गए हैं जो निम्नलिखित हैं। नंबर एक, समान के लिए समान व्यवहार। समान के लिए समान व्यवहार अति महत्वपूर्ण और आवश्यक माना जाता है और अपेक्षा स्वीकार किया जाता है कि व्यक्ति कुछ विशेषताएँ मानव जाति के रूप में दिखाता है, इसलिए प्रत्येक समान दशाओं में समान व्यवहार कायम करता है। अभी अधिकांश क्षेत्रों में जिसमें हम समानता के व्यवहार की आशा करते हैं यह निम्नलिखित है। नंबर एक, नागरिक अधिकार। नंबर दो, सामाजिक अधिकार। नंबर तीन, राजनीतिक अधिकार। समान के सम्मान के लिए समान व्यवहार का एक अन्य पहलू यह है कि वर्ग, जाति या लिंग के आधार पर किसी प्रकार का भेदभाव नहीं होना चाहिए। प्रत्येक व्यक्ति को उसके प्रतिभा और कौशल के कार्य पर तुलनात्मक करना चाहिए। नंबर एक, अनुपालित न्याय। अनुपाली अनुपातिक अनुपातिक न्याय। अनुपातिक न्याय से तात्पर्य यह है कि लोगों को वेतन और गुण में एक अनुपात होना चाहिए। कर्तव्य और पुरस्कार का निर्धारण करना चाहिए और परिभाषित करना चाहिए। वास्तविक न्याय के लिए आधुनिक समाज में समान व्यवहार का सिद्धांत अनुपातिक सिद्धांत से संतुलित करने की आवश्यकता है। नंबर दो, विशेष आवश्यकता की पहचान। यह लोगों की विशेष आवश्यकताओं के संदर्भ में पहचान करती है। जब किसी को पुरस्कार या पुरस्कार या कार्य वितरित किया जाता है तो हमें अपनाया जाता है। कभी कभी हमें न्याय के लिए संशोधित उपायों का सहारा लेना पड़ता है और लोगों के साथ विशेष व्यवहार करना पड़ता है। इसको ही विशेष आवश्यकता की पहचान कहते हैं। इसे असंतुलित को संतुलन करना भी कहा जाता है। प्रश्न नंबर तीन, क्या विशेष जरूरतों का सिद्धांत सभी के साथ समान बर्ताव के सिद्धांत के विरुद्ध है? उत्तर, समा, समान रूप में समाज के साथ व्यवहार लागू हो सकता है कि लोग जो कुछ दृष्टियों से समान नहीं है उन्हें विभिन्न प्रकार के विभिन्न प्रकार से विचार कर सकते हैं। शारीरिक योग्यताओं, आयु, सफलता की कमी, अच्छी शिक्षा या स्वास्थ्य आदि कुछ महत्वपूर्ण कारक है जो विशेष व्यवहार के रूप में विचार किया जा सकता है। यदि दोनों समूहों के लोगों या सामान्य लोग और अपंग व्यक्तियों को विशेष मदद या उनकी कुछ आवश्यकताएँ पूरी की जा सके तो उनसे न्याय की आवश्यकता की पूर्ति होगी, परंतु यह न्याय से अलग या समान न्याय नहीं होगा। प्रश्न नंबर चार, निष्पक्ष और न्यायपूर्ण वितरण और नियुक्ति संगत आधार पर सही ठहराया जा सकता है। रॉल्स ने इस तर्क को आगे बढ़ाने में अज्ञानता के आवरण के विचार का उपयोग किस प्रकार किया? उत्तर, जॉन रॉल्स ने इस प्रश्न का उत्तर देने का प्रयास किया है। वह तर्क करते हैं कि निष्पक्ष और न्याय संगत नियम तक पहुँचने का एकमात्र रास्ता यही है कि हम खुद को ऐसी परिस्थितियों में होने की कल्पना करें जहाँ हमें यह निर्णय लेना है कि समाज को कैसे संगठित किया जाए। हम नहीं जानते कि किस किस्म के परिवार में हम जन्म लेंगे। हम उच्च जाति के परिवार में पैदा होंगे या निम्न जाति में, धनी होंगे या गरीब, सुविधा संपन्न होंगे या सुविधाहीन। रॉल्स कहते हैं कि अगर हमें यह नहीं मालूम हो कि हम कौन होंगे और भविष्य में, भविष्य के समाज में हमारे लिए कौन से विकल्प चुने खुले होंगे, तब हम भविष्य के उन समाज के नियमों और संगठन के बारे में जिस निर्णय का समर्थन करेंगे वह तमाम सदस्यों के लिए अच्छा होगा।
रॉल्स ने इसे अज्ञानता के आवरण में सोचना कहा है। यह आशा करते हैं कि समाज में अपने स्वाभाविक स्थान और हैसियत के बारे में पूर्ण अज्ञानता की हाल हालत में हर आदमी आमतौर पर जैसे सब करते हैं, अपने खुद के हितों को ध्यान में रखकर फैसला करेगा, क्योंकि कोई नहीं जानता कि वह कौन होगा और उसके लिए क्या लाभ लाभप्रद होगा। इसलिए हर व्यक्ति सबसे बुरी स्थिति के मद्देनज़र समाज की कल्पना करेगा। खुद के लिए सोच विचार कर सकने, सोच विचार कर सकने वाले व्यक्ति के सामने यह स्पष्ट रहेगा कि जो जन्म से सुविधा संपन्न है वह कुछ विशेष अवसरों का उपभोग करेंगे, लेकिन दुर्भाग्य से यदि उनका जन्म समाज के वंचित तबके में हो जहाँ वहाँ कोई अवसर न मिले, तब क्या होगा। इसलिए अपने स्वार्थ में काम करने वाले हर व्यक्ति के लिए यही उचित होगा कि वह संगठन के ऐसे नियमों के बारे में सोचे जो कमज़ोर तबके के लिए यथोचित अवसर सुनिश्चित कर सके। इस प्रयास से दिखेगा कि शिक्षा, स्वास्थ्य, आवास जैसे महत्वपूर्ण संसाधन सभी लोगों को प्राप्त होंगे, चाहे वह उच्च वर्ग के हों या न हों। प्रश्न नंबर पाँच, आमतौर पर एक स्वस्थ और उस उत्पादक जीवन जीने के लिए व्यक्ति की न्यूनतम बुनियादी ज़रूरतें क्या मानी गई हैं? इस न्यूनतम को सुनिश्चित करने में सरकार की क्या ज़िम्मेदारी है? उत्तर, एक समाज उस समय अन्यायपूर्ण माना जाता है जब व्यक्ति व्यक्ति के अंदर उतना बड़ा होता है जो उसके न्यूनतम आवश्यकताओं के पहुँच के संदर्भ के प्रयास नहीं होता है। इसलिए एक न्यायपूर्ण समाज को लोगों के न्यूनतम मूल आवश्यकताओं के साधन उपलब्ध करना चाहिए जिससे लोग स्वस्थ, सुरक्षित जीवन जी सकें तथा अपने प्रतिभा का विकास कर सकें। लोगों को समान समाज में मन सम्मानजनक स्थान प्राप्त करने के लिए समान अवसर भी उपलब्ध कराना चाहिए। लोगों को आवश्यकताओं को जीवन की मूल न्यूनतम दशाओं दशाएँ होती हैं। संचालन के लिए विभिन्न सरकारों द्वारा विभिन्न प्रकार के उपाय किए गए हैं। इनसे अंतर्राष्ट्रीय संगठनों, विश्व स्वास्थ्य संगठन और राष्ट्रीय सेवा योजना का भी महत्वपूर्ण योगदान है। इन आवश्यकताओं में स्वास्थ्य, आवास, खान पान, पेयजल, शिक्षा और न्यूनतम मजदूरी आदि शामिल है। प्रश्न नंबर छः, सभी नागरिकों को जीवन की न्यूनतम बुनियादी स्थितियाँ उपलब्ध कराने के लिए राज्य की कार्रवाई को निम्न में से कौन से तर्क से वाजिब ठहराया जा सकता है? क, गरीब और जरूरतमंदों को निःशुल्क सेवाएँ देना एक धर्म कार्य के रूप में न्यायोचित है।
उत्तर, लोगों को जीवन लोगों के जीवन की न्यूनतम दशाएँ उपलब्ध कराने में राज्य के कार्यों के संबंध में न्यायसंगत है। ख, सभी नागरिकों को जीवन का न्यूनतम बुनियादी स्तर उपलब्ध कराना अवसरों की समानता सुनिश्चित करने का एक तरीका है। उत्तर, सभी नागरिकों को मूल न्यूनतम स्तर की जीविका अवसरों की समानता की दृष्टि से एक तरफा है। ग, कुछ लोग प्राकृतिक रूप से आलसी होते हैं और हमें उनके प्रति दयालु होना चाहिए। उत्तर, सभी नागरिकों को मूल न्यूनतम स्तर की जीविका अवसरों की समानता की दृष्टि से एक तरफा है। छह, सभी के लिए बुनियादी सुविधाएँ और न्यूनतम जीवन स्तर सुनिश्चित करना साझी मानवता और मानव अधिकारों की स्वीकृति है। उत्तर, सभी नागरिकों के लिए मूल सुविधाएँ और न्यूनतम स्तर की जीविका प्रदान कर, करना मानवता और मानव अधिकार की पहचान है। अतिरिक्त प्रश्न उत्तर, प्रश्न नंबर एक, अनुपातिक न्याय के विचार से आप क्या समझते हैं? उत्तर, अनुपातिक न्याय से तात्पर्य यह है कि लोगों को वेतन और गुण में एक अनुपात होना चाहिए, कर्तव्य और पुरस्कार का निर्धारण करना चाहिए और परि, परिभाषित करना चाहिए। वास्तविक न्याय के लिए आधुनिक समाज में समान व्यवहार का सिद्धांत अनुपातिक सिद्धांत से संतुलित करने की आवश्यकता है। प्रश्न नंबर दो, न्याय का अर्थ क्या है? उत्तर, न्याय शब्द की उत्पत्ति जस से हुई है, जिसका अर्थ है किसी को देना, परंतु किसी को देने की अवधारणा समाज में विभिन्न होती है। उदाहरण के लिए समय के एक बिंदु पर महिलाओं को समाज में महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त था, परंतु कालांतर में इसकी उपेक्षा की गई और उसकी स्थिति खराब हो गई तथा विभिन्न प्रकार की यातनाएँ दी जाने लगी। तो अब न्याय के विचार के लिए सत्यता, ईमानदारी, निष्पक्षता, समान अवसर, समान व्यवहार और आवश्यकताओं की पूर्ति आदि आवश्यक माने गए हैं। जे एस मिल के अनुसार न्याय में ऐसा कुछ अंतर्निहित है जिसे करना न सिर्फ सही है और न करना सिर्फ गलत, बल्कि जिस पर बतौर अपने नैतिक अधिकार कोई व्यक्ति विशेष हमसे दावा जता सकता है। प्लेटो के अनुसार न्याय के अंतर्गत प्रत्येक वर्ग वर्ग को अपने क्षेत्र में कार्यों की उपलब्धि और दूसरी के कार्यों में हस्तक्षेप न करना ही न्याय है। मार्क्सवादी के अनुसार न्याय की अवधारणा की दृष्टि से अलग है और किसी का उचित स्थान का विचार भी अलग है। वह पूंजीवादी व्यवस्था से अच्छी तरह से परिचित था।
जो अन्याय पर आधारित था, इसलिए उसने न्याय की अलग आवश्यकताएँ बताई। उसने अपने न्याय की योजना में सुझाए, सुझाव दिया कि उत्पादन के संसाध, उत्पादन के साधनों और वितरण पर सामूहिक स्वामित्व होना चाहिए। इसी के साथ प्रत्येक व्यक्ति की मूल आवश्यकताओं को पूर्ति होनी चाहिए। प्रश्न नंबर तीन, न्याय पर जॉन रॉल के सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। उत्तर, जॉन रॉल के सिद्धांत के अनुसार निष्पक्ष और न्यायसंगत नियम तक पहुँचने का एकमात्र रास्ता यही है कि हम खुद को ऐसी परिस्थितियों में होने की कल्पना करें जहाँ हमें यह निर्णय लेना है कि समाज को कौन से, कैसे संगठित किया जाए। हम नहीं जानते कि किस किस्म के परिवार में हम जन्म लेंगे। हम उच्च जाति के परिवार में पैदा होंगे या निम्न जाति की, धनी होंगे या गरीब, सुविधा संपन्न होंगे या सुविधाहीन। रॉल्स कहते हैं कि अगर हमें यह नहीं मालूम हो तो मालूम न हो कि हम कौन होंगे और भविष्य में समाज में हमारे लिए कौन से विकल्प खुले होंगे, तब हम भविष्य के उस समाज के नियमों का संगठन के बारे में जिस निर्णय का समर्थन करेंगे वह तमाम सदस्यों के लिए अच्छा होगा। रॉल्स ने इसे अज्ञानता की अवधारणा में सूचना कहा है। वह आशा करते हैं कि समाज में अपने स्वाभाविक स्थान है हैसियत के बारे में पूर्ण अज्ञानता की हालत में हर आदमी आमतौर पर जैसे सब करते हैं अपने खुद के हितों को ध्यान में रखकर फैसला करेंगे, क्योंकि कोई नहीं जानता कि वह कौन होगा और उनके लिए क्या लाभप्रद होगा। इसलिए हर कोई सबसे बुरी स्थिति के मद्देनज़र समाज की कल्पना करेगा। खुद के लिए सोच विचार कर सकने वाले व्यक्ति के सामने यह स्पष्ट रहेगा कि जो जन्म में जन्म से सुविधा संपन्न है वह कुछ विशेष अवसरों का उपयोग करेंगे, लेकिन दुर्भाग्य से यदि उनका जन्म समाज से के वंचित तबके में हो जहाँ वहाँ के कोई अवसर न मिले, तब क्या होगा। इसलिए अपने स्वार्थ में काम करने वाले हर व्यक्ति के लिए यही उचित होगा कि वह संगठन के ऐसे नियमों के बारे में सोचे जो कमज़ोर तक तबके के लिए यथोचित अवसर सुनिश्चित कर सके। इस प्रयास से देखेगा कि शिक्षा, स्वास्थ्य, आवास जैसे महत्वपूर्ण संसाधन सभी लोगों को प्राप्त होंगे, चाहे वह उच्च वर्ग के हों या न हों। प्रश्न नंबर चार, मुक्त बाजार के लक्षणों का वर्णन कीजिए। उत्तर, मुक्त बाजार के समर्थकों का मानना है कि जहाँ तक संभव हो व्यक्तियों को संपत्ति अर्जित करने व के लिए तथा मूल्य, मजदूरी और मुनाफे के मामले से दूसरे के साथ अनुभव अनुबंध और समझौते में शामिल होने के लिए स्वतंत्र रहना चाहिए। उन्हें लाभ की अधिक अधिकतम मात्रा हासिल करने हेतु एक दूसरे से, दूसरे के साथ प्रतियोगिता करने की छूट होगी चाहिए। यह मुक्त बाजार का सरल चित्रण है। मुक्त बाजार के समर्थक मानते हैं कि अगर बाजारों को राज्य के हस्तक्षेप से मुक्त कर दिया जाए तो बाजारी कारोबार का योग कुल मिलाकर समाज में लाभ और कर्तव्यों का न्यायपूर्ण वितरण सुनिश्चित कर देगा। इससे योग्यता और प्रतिभा से लैस लोगों को अधिक प्रतिफल मिलेगा, जबकि अक्षम लोगों को कम हासिल होगा। उनकी मान्यता है कि बाजारी वितरण का जो भी परिणाम हो वह न्यायसंगत होगा। प्रश्न नंबर पाँच, न्याय एक को देने से है, व्याख्या कीजिए। उत्तर, न्याय शब्द की उत्पत्ति जस से हुई है, जिसका अर्थ है किसी को देना, परंतु किसी को देने की अवधारणा समाज में विभिन्न होती है। उससे क्या संबंधित है, एक व्यक्ति को क्या प्राप्त करना चाहिए और उसका समाज में क्या स्थान है तथा उसे कौन सा अधिकार प्राप्त होना चाहिए, परंतु एक को देने को क्या होना होना चाहिए और क्या आवश्यक है, आवश्यकताएँ हैं। उदाहरण के लिए महिलाओं को समाज में महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त था, परंतु कालांतर में उनकी अपेक्षा की गई और उनकी स्थिति खराब हो गई तथा विभिन्न प्रकार की यातनाएँ दी जाने लगी। भारतीय संविधान के अनुसार महिलाओं को पुरुषों के बराबर अधिकार दिए गए हैं, जिससे महिला अपना विकास कर सके। अब न्याय के विचार के लिए सत्यता, ईमानदारी, निष्पक्षता, समान अवसर, समान व्यवहार और आवश्यकताओं की पूर्ति आदि आवश्यक माने गए हैं। प्रश्न नंबर छः, सामाजिक न्याय से आप क्या समझते हैं? सामाजिक न्याय का अर्थ है समाज में रहने, समाज में प्रत्येक व्यक्ति का महत्व है। समाज में जाति, धर्म, वर्ण आदि के आधार पर भेदभाव न किया जाए। दास प्रथा के समय दासों को अन्य नागरिकों से है समझा समझा जाता है। भारत में लंबे समय तक अछूतों को समाज का अपेक्षित अंग समझा जाता था। विश्व के अनेक भागों में अब भी समाज में स्त्रियाँ की स्थिति पुरुषों के समान नन्य है। यह सब ना सामाजिक अन्याय की स्थितियाँ हैं। सामाजिक न्याय का स्थिति में सबको समान समाज में उचित स्थान होना चाहिए। प्रश्न नंबर सात, भारतीय संविधान कुछ प्रावधानों का विवरण दीजिए जिसका उद्देश्य सामाजिक न्याय का निर्माण है। उत्तर, भारतीय संविधान निर्माताओं ने सामाजिक न्याय को बढ़ावा देने के लिए निम्नलिखित प्रावधानों की व्याख्या व्यवस्था की है।
नंबर एक, मूल अधिकार। नंबर दो, रोज़गार, शिक्षा संस्थाओं और वैधानिक संस्थाओं, संसद और विधानसभाओं के आरक्षण का प्रावधान। नंबर तीन, छुआछूत का निवारण। नंबर चार, राजनीतिक के वित्तीय निर्देशक सिद्धांत। प्रश्न नंबर आठ, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के अनुसार एक आदर्श समाज की क्या स्थिति थी? उत्तर, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के अनुसार एक आदर्श समाज वह है जिससे उच्च और निम्न दृष्टिकोण आपस में मिल जाते हैं और एक नए मिश्रित समाज का निर्माण होता है। प्रश्न नंबर नौ, विशेष जरूरतों का सिद्धांत सभी के साथ समान बर्ताव के सिद्धांत के विरुद्ध है, कैसे समझाएँ? उत्तर, समान रूप से समाज के साथ व्यवहार लागू हो सकता है कि लोग कुछ, लोग जो कुछ दृष्टियों से समान नहीं है उन्हें विभिन्न प्रकार के विचार कर सकते हैं। शारीरिक योग्यताओं, आयु, आयु, सफलता की कमी, शिक्षा, अस्सी अच्छी शिक्षा या स्वास्थ्य आदि कुछ महत्वपूर्ण कारक हैं जो विशेष व्यवहार के रूप में विचार किया जा सकता है। यदि दोनों समूहों के लोगों या सामान्य लोग और अपंग व्यक्तियों को विशेष मदद या उनकी कुछ आवश्यकताएँ पूरी की जा सके तो उनसे न्याय की आवश्यकता की पूर्ति होगी, परंतु यह न्याय से अलग या असमान न्याय नहीं होगा। प्रश्न नंबर दस, भारतीय संविधान में सामाजिक समानता को बढ़ावा देने के लिए किस प्रकार के प्रावधान किए गए हैं? उत्तर, हमारे देश में सामाजिक समानता को बढ़ावा देने के लिए संविधान ने छुआछूत की प्रथा का उन्मूलन किया और यह यह सुनिश्चित किया कि निचली कही जाने वाली जातियों के लोगों को मंदिरों में प्रवेश, नौकरी और पानी जैसी बुनियादी ज़रूरतों से न रोका जा सके। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू फॉर वाचिंग.